तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करेंगे CRD और RB के बीच खेले जाने वाले दोस्तों आज के ECS Spain T ten match के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को मैं पूरी इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। बात करेंगे दोस्तों उन सभी प्लेयर्स के बारे में जिन्हें आपको अपनी टीम में लेना है, और बात करेंगे दोस्तों आपके इंपॉर्टेंट कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में जिसे आपको अपनी टीम में करके चलना है दोस्तों। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। टेलीग्राम से अभी तक नहीं जुड़े हो तो बिल्कुल जाओ और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें दोस्तों। टेलीग्राम में आपको बहुत सारे अपडेट मिलेंगे, ठीक है। कोई भी नया प्लेयर खेले तो उसके स्टेट्स आपको दे दूंगा, ग्रैंड लीग पिक दे दूंगा दोस्तों आप लोग को, कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशन, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर सीखना है, कुछ करना है तो बिल्कुल आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आगे बात करें, ठीक है। एक चीज़ और बता दूँ, टेलीग्राम का दोस्तों लिंक मैं दे दिया हूँ, ठीक है, सिर्फ डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट सेक्शन दो ही जगह है, वहीं से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। चलिए दोस्तों बात करें अब सीधा प्लेयर्स के बारे में, मैच के बारे में। तो दोस्तों ये मैच नंबर आठवां खेला जाएगा इस स्पेन टी टेन का, CRD और RB के बीच ये मैच रहेगा। पाँच बज के पंद्रह मिनट में मैच स्टार्ट होगा दोस्तों। बार्सिलोना स्पेन का ग्राउंड रहेगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो बैलेंस सरफेस देखने को मिलेगा। इस वेन्यू पे दोस्तों पाँच मैच खेले गए हैं। लास्ट बैटिंग फर्स्ट ने दो मैच, बैटिंग सेकंड ने तीन मैच यहाँ पे विन किया है दोस्तों। बात करें CRD के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में तो CRD की टीम लास्ट अपना तीन मैच खेली है दोस्तों, उसमें सिर्फ एक मैच जीती है और दो मैच ये लॉस करके आ रही है। तो CRD की टीम दोस्तों, इनके प्लेयर्स तो ठीक ठाक है, बैटिंग से रन्स बन जाता है, लेकिन दोस्तों उतना अच्छा बॉलिंग नहीं है इनका, ठीक है, बॉलिंग बैकअप नहीं है, तो इसके वजह से मैच हार रही है। अली हसन और इमरान संडल है दोस्तों, यहाँ से ओपन करते हुए दिखेंगे। ये जो लाइनअप लिखा हूँ ना वो लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है, लास्ट जो लाइनअप था लास्ट मैच का उसके अकॉर्डिंग है। अली हसन एक अच्छा अच्छा हिटर प्लेयर है, बिल्कुल इसको टीम में लेकर के चलेंगे, ठीक है, आपको रन्स दे करके बना करके देगा, पॉइंट्स देगा दोस्तों। इमरान संडल एक ऐसा ऑप्शन है दोस्तों, देखो ये प्लेयर ना अभी तक उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है, बॉलिंग से तो पूरा फ्लॉप रहा है, विकेट एक भी नहीं लिया है अभी तक, लेकिन बैटिंग से बात करें तो बारह और तेरह रन की इनिंग है इसकी, तो ले देख लेना, लेना रहेगा तो ले सकते हो, ठीक है, और ड्रॉप करना रहेगा तो रिस्क लेकर के ड्रॉप भी कर सकते हो। टीम के लिए कैप्टनसी कर रहा है, लेकिन दोस्तों बैटिंग से उतना अच्छा खासा पॉइंट नहीं दिया है। उसके बाद दोस्तों अफ, अफ, अफकाब शाह है, ये लास्ट मैच में लाइनअप में आए थे और वन डाउन पे बैटिंग करने आया था, तो देख लेना ये प्लेयर अगर खेलता है तो लेकर के चल सकते हो। बाकी दोस्तों उतना अच्छा खासा नॉक खेला नहीं है अभी। रहमान उल्लाह है, ये भी दोस्तों लास्ट मैच लाइनअप में आया था, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दो मैच में बाईस रन है, एक विकेट है, दो ओवर डाल के, तो ये प्लेयर बढ़िया लगा मुझे, इसका स्टेट्स भी ठीक ठाक लगा, ट्राई करना रहेगा तो कर सकते हो। मोहम्मद सिराज है दोस्तों, ये भी लाइनअप में आए थे, ठीक है, लास्ट जो थर्ड मैच था इनका पिचकल का, वो मैच नहीं खेला था थर्ड वाला, लेकिन दोस्तों ये प्लेयर काफ़ी बढ़िया है, बैटिंग बॉलिंग दोनों इसका अच्छा है, ट्राई करके चलना है, इस प्लेयर को इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद दोस्तों आदिल अरीफ हैं, एक बढ़िया प्लेयर, अच्छा ऑप्शन रहेगा बैटिंग बॉलिंग दोनों के लिए। बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेता है, प्लस बॉलिंग भी इसका अच्छा है दोस्तों, तो बिल्कुल इसको ट्राई करके चलो अपनी टीम में, इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके बाद मोहम्मद अशरफ दिखेंगे, ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो। विकेट कीपिंग सेक्शन में कोई अच्छा ऑप्शन इसके अलावा दिखे आपको तो आप उसको ले सकते हो, वरना फिर यही ऑप्शन ठीक रहेगा। मुअज्जल रसूल ड्रॉप करके चलेंगे। शहबाज अहमद है दोस्तों, ये बॉलिंग से ही आपको पॉइंट्स देगा, दो ओवर बॉलिंग करेगा ये। और विकेट्स दोस्तों लास्ट के दोनों मैचेस में इसको नहीं मिले हैं, मैं सच बताऊं तो। बाकी टी टेन के छियालीस मैचेस में बयालीस विकेट का रिकॉर्ड है, बैटिंग से भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है इसका, तो देख लेना, खेलेगा तो ट्राई करके चल सकते हो। फ़कर फ़खर नवाज हैं दोस्तों, इसका देखो ये वाला मैच में जो खेला था ना, इसमें एक ओवर डाला था, विकेटलेस रहा था। किस्मत से इसको विकेट मिल जाए किसी मैच में तो नहीं बोल सकता। बाकी दोस्तों इसको ड्रॉप करके चल सकते हो। मोहम्मद शफ़ी को भी ड्रॉप करके चलेंगे यहाँ से। अभी के लिए जो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना, उनमें से देखो अली हसन लेकर के चलो, और इमरान संडल आपके लिए ऑप्शन ऑप्शनल है। रहमान उल्ला को लेकर के चलना है इस टीम में, ठीक है। मोहम्मद सहराज हैं दोस्तों, इनको भी लेकर के चलेंगे। आदिल अरीफ हैं, इनको लेकर के चलना है, ठीक है। और नीचे से दोस्तों शहबाज अहमद प्लेयर हैं, ये प्लेयर इसको ट्राई करके चलिएगा, ठीक है। और चाहो तो इसको भी ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन ड्रॉप करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा इसको। बात करें बेंच प्लेयर की तो आमिर भट्टी है दोस्तों, ये लास्ट मैच अभी लाइनअप में नहीं थे तो इनको मैं बेंच में डाला हूँ। बाकी ये खेलेगा तो ये डायरेक्ट पिक है, ठीक है। बैटिंग बॉलिंग दोनों से इसका अच्छा रिकॉर्ड है, अगर खेलता है तो ले लेना। एबिड हुसैन भी दोस्तों ट्राइबल रहेगा, अगर खेलेगा तो ट्राई करके चल सकते हो। बाकी दोस्तों बेंच में जितने भी प्लेयर्स हैं इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देख लो, नॉर्मल प्लेयर्स भी हैं, अच्छे प्लेयर भी हैं। विजय कुमार जैसे प्लेयर्स अगर खेलते हैं तो डायरेक्ट पिक रहेंगे दोस्तों। नईम शाह जैसे प्लेयर्स, ये इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ से बात करें स्टार्टिंग के ओवर की तो देखो इमरान संडल हैं दोस्तों, शहबाज अहमद हैं। डेथ ओवर्स की बात करें तो शहबाज अहमद, आदिल आरिफ हैं दोस्तों, ये मोस्ट प्रोबेबली डेथ में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। आगे बात करें दोस्तों टीम रॉयल बार्सिलोना के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में तो दोस्तों शाहिद नाजिर और नाबिल कौसर है दोस्तों, इनकी टीम से आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। शाहिद नाजिर का देखो बत्तीस मैच में सात सौ सोलह रन है, छब्बीस का एवरेज है इसका। प्लेयर काफ़ी शानदार है, ट्राई करना चाहो बिल्कुल लेकर के चलो। उनके साथ ओपनिंग आएंगे नाबिल कौसर, सत्ताईस मैच दो सौ अठहत्तर रन है, तेरह का एवरेज है, बेहतरीन प्लेयर, बिल्कुल टीम में ट्राई करके चल सकते हो। बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे करके जा सकता है। अनस सुल्तान है, बारह मैच खेले हैं दोस्तों, टी टेन के पचपन रन है, अठारह का एवरेज है, दो इनिंग के अंदर बॉलिंग किया, चार विकेट का रिकॉर्ड, तो इसका भी रिकॉर्ड मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा है। उसके बाद दोस्तों ताकी उल मजहर हैं, बत्तीस मैच दो सौ अस्सी रन है, सोलह का एवरेज है इसका, और बैटिंग ठीक ठाक कर लेता है, बॉलिंग से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत करना। पाँच इनिंग के अंदर बॉलिंग किया है, एक विकेट ही लेकर के गया है दोस्तों, ठीक है। बाकी नीचे से गुलरेज हसनैन दिखेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों इसका ठीक ठाक है, उनतीस मैच खेले हैं टी टेन के, दो सौ उन्नीस रन, चौदह का एवरेज है, ग्यारह इनिंग के अंदर बॉलिंग किया है जिसमें आठ विकेट का रिकॉर्ड। तो इस मैच में दोस्तों अगर बॉलिंग इसको मिलता है तो बिल्कुल ये ट्रंप कार्ड रहेगा, बिल्कुल इसको ट्राई में ट्राई करके भी तो चलना है, साथ ही वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद अमर हैं, देखो नौ मैच सतासी रन सात इनिंग के अंदर बॉलिंग किया है और चार विकेट लेकर गया है, तो इसका नॉर्मल रिकॉर्ड लगा मुझे, देख लेना फिफ्टी फिफ्टी कॉल करके रखो, ट्राई करना रहेगा तो कर सकते हो। आमिर शहजाद हैं, बत्तीस मैच एक सौ छः रन आठ का एवरेज है, तीस इनिंग के अंदर बॉलिंग किया है दोस्तों, जिसमें इकतीस विकेट है। तो ये दो ओवर की बॉलिंग तो प्रॉपर करेगा, इसलिए मैं इसको सजेस्ट कर रहा हूँ आमिर शहजाद को पर्सनली लेकर के चलो आप लोग, रिकॉर्ड अच्छा है इसका, ठीक है। नोमन सरवार हैं, आठ मैच खेला, चवालीस रन पाँच का एवरेज है, सात इनिंग के अंदर बॉलिंग किया, सात विकेट का रिकॉर्ड है। तो देख लेना, ट्राई करना चाहो तो बिल्कुल इसको टीम में ट्राई करके चलो, ठीक है। मुराद अली का भी रिकॉर्ड ठीक लगा मुझे, तेरह इनिंग के अंदर दोस्तों दस विकेट का रिकॉर्ड है, तो बिल्कुल इसको भी आ, ले सकते हो टीम में। इनकी टीम अगर पहले बॉलिंग करे तो प्रेफरेंस देना। सैयद अली हुसैन है, पाँच इनिंग के अंदर बॉलिंग किया, तीन विकेट का रिकॉर्ड है, तो इसका भी ठीक ही ठाक रिकॉर्ड है, विकेट्स थोड़े कम मिले हैं लेकिन दोस्तों प्लेयर किफ़ायती हो सकता है। उस्मा एहसान है, छः मैच खेले हैं, छप्पन रन चौदह का एवरेज है, तीन इनिंग के अंदर बॉलिंग करके चार विकेट लिया है प्लेयर, तो इसका भी मुझे ठीक ठाक रिकॉर्ड लगा। अगर इसको बॉलिंग मिलता है तो ये आपको पॉइंट्स दे करके जाएगा। यहाँ से दोस्तों जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है ना, उनमें से शाहिद नाजिर टीम में लेकर चलो, नाबिल कौसर हैं और तकी उल मजहर को लेकर के चलो, गुलरेज हसनैन है, इनको लेकर के चलो। और नीचे से दोस्तों अमर शहजाद हैं, ठीक है, इनको लेकर के चल सकते हो। नोमन सरवार हैं, मुराद अली हैं, इन पे फोकस कर लेना, ठीक है। और नीचे से दोस्तों ये प्लेयर्स इन पे भी देख लेना अगर ये लाइनअप में आते हैं तो, ठीक है। बाकी तीन चार जो मेन बताया हूँ ना, उन लोग को तो लेना ही लेना है, जैसे शाहिद नाजिर जैसे प्लेयर्स को, नाबिल कौसर को, ताकि उल मजहर, ये लोग दोस्तों बैटिंग कर सकते हैं ठीक ठाक, ठीक है। आमिर शहजाद हैं, सरवार है, ये प्लेयर्स लोग को लेना आप लोग, ठीक है। बेंच में दोस्तों सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड आप देख लो, बेंच में जितने भी हैं इनमें से कोई भी खेलता है तो आप लोग डायरेक्ट पिक कर लेना। सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड मैंने लिख रखे हैं, आप एक एक प्लेयर के रिकॉर्ड यहाँ से देख सकते हो। बात करें स्टार्टिंग कवर की तो मुराद अली हैं, उसामा ईशान है। डेथ ओवर्स में दोस्तों मुराद अली हैं और आमिर शहजाद हैं दोस्तों, डेथ ओवर्स में बॉलिंग करते दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया ओवरऑल प्लेयर के स्टेट्स के बारे में। बात करें एक डेमो टीम की तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको दिखेंगे, देखो अशरफ, अशरफ को लेना चाहो तो ले सकते हो, लेकिन अशरफ का दोस्तों बैटिंग फिक्स नहीं है, आएगा कि नहीं आएगा, तो इसके वजह से मैं इसको नहीं ले रहा हूँ। शाहिद नाजिर एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों, इसको लेकर के चलिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। शाहिद नाजिर बिल्कुल टीम में लेकर के चलेंगे, ठीक है। बैटिंग सेक्शन की तरफ आए तो दोस्तों यहाँ से जो आपके लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है अली हसन, इस प्लेयर को लेना, सेंचुरी करके आ रहा है टी टेन के अंदर, तो बिल्कुल ये सबसे पहले इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ पे दोस्तों नाबिल कौसर को लेना चाहो तो इसको ले सकते हो, नाइन्टी टू परसेंट सिलेक्शन है, और सिलेक्शन भी इसलिए है क्योंकि प्लेयर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, ठीक है। बाकी आर उल्ला यहाँ से इसका भी बैटिंग ठीक ठाक लगा मुझे, CRD में दोस्तों लाइनअप में था तो बिल्कुल मैं सजेस्ट करूँगा ट्राई करके चल सकते हो इस प्लेयर को, ठीक है। और यहाँ पे अगर ये एबिड हुसैन है ये प्लेयर, ठीक है, ये अगर खेलते हैं तो इसको डायरेक्ट पिक करके चलना आप लोग, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ से जो प्लेयर है ना उतने इंपॉर्टेंट नहीं है।
बाकी दोस्तों बैटिंग सेक्शन से और तो इम्पोर्टेंट पिक नहीं है। ए हुसैन अगर खेलेगा तो इसको डायरेक्ट पिक करके चलना, ठीक है। बाकी दोस्तों इन प्लेयर्स पे मैं फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इनके रिकॉर्ड मुझे उतने अच्छे खासे नहीं लगे और बिना रिकॉर्ड के मैं प्लेयर पिक नहीं करता, आपको पता है। आदिल अरीफ है दोस्तों एक डिफरेंशियल प्लेयर, आठ परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन ये अपना काम कर सकता है, ठीक है, लेकर के चलो। संडल को दोस्तों बहुत लोग ड्रॉप करने का कोशिश करेंगे, लेकिन इसके पास बॉलिंग बैकअप थोड़ा रहता है, देख लेना, सिलेक्शन भी इसका कम हो गया है। बाकी दोस्तों पिक करना रहेगा तो कर सकते हो। एस अहमद है, बैटिंग आए तो बैटिंग से भी पॉइंट दे करके जाएगा, प्लस दो ओवर की बॉलिंग फिक्स है, ठीक है। कितना भी दोस्तों ये किफ़ायती जाए, ज़्यादा रन्स खाए, फिर भी इसको दो ओवर की बॉलिंग मिलेगा। जी हसनैन है दोस्तों, इसको भी लेकर के चलेंगे, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। टी उल मजहर हैं, ये प्लेयर का भी रिकॉर्ड मैंने बताया था, काफ़ी बढ़िया है, तो इसको भी टीम में लेकर के चलिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, ठीक है। बाकी नीचे के जो प्लेयर्स हैं उतने इंपॉर्टेंट नहीं लगे मुझे। एस अली हुसैन है, देख लेना इसको खेलेगा तो, ये इसका रिकॉर्ड मुझे ठीक ठाक लगता है। एस अली हुसैन का पाँच मैच में तीन विकेट का रिकॉर्ड है, तो ट्राई करके चल सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की तरफ आए तो भट्टी अगर खेलेगा, लास्ट मैच हालांकि नहीं खेला था, खेलता है तो डायरेक्ट पिक रहेगा दोस्तों, इसको लेकर के चलेंगे। सहराज को यहाँ से मैं लेकर के जा रहा हूँ, ठीक है। और एक प्लेयर दोस्तों मुराद अली हैं, इनको भी अपनी टीम में लेकर के जाऊँगा, ठीक है। इसका रिकॉर्ड मुझे काफ़ी पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। और एक प्लेयर दोस्तों यहाँ से देखो, इसका तो उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, ये अवेश रजा हैं, इनको लेकर के चल सकते हो लेने के लिए। अगर इनको नहीं लेना चाहते हो तो दोस्तों ये एक प्लेयर है नोमन सरवार, मैंने आपको बताया था इसका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। तो नोमन सरवार को लेने वाले बहुत कम है, इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, या फिर इनको नहीं लोगे तो दोस्तों इधर से आप अपने अकॉर्डिंग स्टेट्स देख करके किसी को लेकर के चलना। तो दोस्तों ये मेरी इस मैच की डेमो टीम है। यहाँ मैं कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूँ तो आपके लिए जो बेस्ट रहेगा, देखो यहाँ पे दोस्तों ए हसन है, इसको ट्राई करके चल सकते हो सीवीसी के लिए, ठीक है। आर उल्लाह भी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, जी हसनैन है दोस्तों, एस अहमद है, तो इन पे ही फोकस करूंगा मैं। यहाँ पे दोस्तों सेराज का भी बॉलिंग बैटिंग दोनों अच्छा है और ये अच्छा खासा पॉइंट दे सकता है, तो ये तीन चार ऑप्शन है। मेनली दोस्तों दो ऑप्शन अगर मैं आपको बताऊं तो ए हसन है, आर उल्लाह है, ठीक है, इन पे फोकस करूँगा मैं सीवीसी के लिए, और एस अहमद पे जा सकता हूँ जाने के लिए, ठीक है। लेकिन एस अहमद को उतना ज़्यादा मैं प्रेफरेंस नहीं दूंगा सीवीसी के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन जो फाइनल पिक रहेगा ना, मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा आफ्टर टॉस। तो बिना टॉस के तो दोस्तों अपन नहीं बोल सकते किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाए, बस सजेस्ट कर सकता हूँ इन प्लेयर्स को देख लेना कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। Final team final captain vice captain के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.